नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हमारी पहली खबर है उत्तर प्रदेश से, जहां पर योगी का दावा 20 दिन में संक्रमण पर पाया काबू, आंकड़े बयां कर रहे हैं तबाही का मंजर। दूसरी खबर में हम बात करेंगे जैसे जैसे ग्रामीण भारत में कोविड फैल रहा है, ढहता स्वास्थ्य ढांचा विफल हो रहा है। 26 मई को मोदी सरकार की नीतियों के खिलाफ मनाया जाएगा काला दिवस। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में अब तक 3 लाख से ज्यादा लोगों की मौत। देश की सबसे ज्यादा आबादी वाला प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश कोरोना आपदा की दूसरी लहर की चपेट में है। खराब स्वास्थ्य प्रणाली, अस्पतालों में ऑक्सीजन और बिस्तरों की कमी ने कोविड 19 मरीजों और उनके तीमारदारों को और अधिक संकट में डाल दिया है। बड़े शहरों, छोटे कस्बों क्षेत्रों से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों तक के लोगों को स्वास्थ्य सेवा के अभाव का सामना करना पड़ रहा है। सरकार ने स्वयं स्वीकार किया है कि प्रदेश के 28,742 गांवों में कोविड 19 मामलों की पुष्टि हुई है। इसका अर्थ साफ है कि प्रदेश के 32% गांवों में कोविड 19 फैला हुआ है। प्राप्त रिपोर्ट्स बताती हैं कि शहरों के अनुपात में कोरोना ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा है। केवल मई में प्रदेश में मिले कोविड 19 के कुल मामलों के 78% मामले ग्रामीण या अर्ध ग्रामीण इलाकों से मिले हैं, जबकि अप्रैल में मिले मामलों में केवल 30% मामले शहरी या अर्ध शहरी इलाकों से हैं। उच्च न्यायालय ने भी कहा है कि छोटे शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों की स्वास्थ्य प्रणाली पूरी तरह से राम भरोसा है। मीडिया में भी यह रिपोर्ट्स प्रकाशित और प्रसारित हुई हैं कि बहुत से गांव ऐसे हैं जहां कोई टेस्टिंग नहीं हुई है। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी वैसे वैसे तीन स्तरीय स्वास्थ्य का ढांचा, जिसमें उपकेंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शामिल हैं, रोगियों को संभालने में पूरी तरह से असमर्थ रहे हैं। मरीजों के चौंकाने वाला उच्च अनुपात से स्वास्थ्य सुविधाओं और सरकार के अपने न्यूनतम मानकों के अनुरूप उचित नहीं बैठता है, जिसमें पानी की आपूर्ति, बिजली, ऑपरेशन थिएटर या लेबर रूम और एक्सरे मशीन जैसी बुनियादी सुविधाओं का न होना शामिल है। कुछ राज्यों में अत्यधिक स्वास्थ्य कर्मचारी हैं तो कुछ में स्वास्थ्य कर्मचारियों की भारी कमी देखी गई है, लेकिन सभी सुविधाओं में विशेषज्ञों और तकनीशियनों में भारी कमी देखने को मिलती है। इन तीन स्तरीय सुविधाओं को क्रमशः 5,000, 30,000 और 1,20,000 आबादी को स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी है। इसका मतलब यह है कि प्रत्येक स्तर पर मौजूदा स्वास्थ्य केंद्र बहुत अधिक आबादी की ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। ध्यान दें कि जैसे जैसे आप स्वास्थ्य सेवाओं पदानुक्रम में ऊपर जाते हैं, कमियां भी बड़ी होती जाती हैं।
यदि नए केंद्र खोलकर इसका समाधान किया जाता तो वर्तमान कोविड संकट से अधिक प्रभावी ढंग से निपटा जा सकता था। अब क्या हो रहा है? सुविधाओं की कमी का मतलब है कि चिकित्सा में देरी, जिसका अर्थ है कि जैसे जैसे मरीजों की स्थिति बिगड़ती है उन्हें सिस्टम के उच्च स्तर पर ले जाना पड़ता है। अंततः वे अस्पतालों में भर्ती होते हैं। यह स्थिति लोगों को मजबूरन निजी अस्पतालों के लालची हाथों में सौंप देती है। किसान बेहद विपरीत परिस्थितियों में भी अपने आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं। दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन अपने छह महीने पूरे करने जा रहा है। इस दौरान किसान लगातार सरकारी दमन और मौसम की मार भी झेल रहे हैं, लेकिन वो अभी भी अपनी मांगों को लेकर पूरे जोश के साथ संघर्ष कर रहे हैं। किसानों का साफ कहना है कि कानूनों की वापसी से कम कुछ और मंजूर नहीं है, लेकिन सरकार तो मांगे मानने की बात तो दूर, वो शुरुआती वार्ताओं के बाद किसानों से अब बातचीत भी नहीं कर रही है। किसान लगातार शांतिपूर्ण ढंग से अपना विरोध जता रहे हैं। उन्होंने 21 मई 2021 को सरकार को पत्र लिखकर वार्ता की टेबल पर आने को कहा। 26 मई को किसान आंदोलन के 6 महीने पूरे हो जाएंगे। इसी समय मोदी सरकार के 7 साल भी पूरे हो जाएंगे। संयुक्त किसान मोर्चा ने 26 मई 2021 को भारतीय लोकतंत्र के लिए काला दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया है, जिसका देश भर में मजदूर संगठनों ने केंद्रीय संयुक्त मंच में भी समर्थन किया है। साथ ही वामपंथी दल और उसके सहयोगी नौजवान और छात्र संगठनों ने भी इसका आह्वान का खुलकर समर्थन किया है। केंद्रीय मजदूर संगठन CITU, AITUC, AICTU, INTUC सेवा सहित 10 ट्रेड यूनियनों के संयुक्त मंच ने भी 26 मई को काले दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया है। केंद्रीय ट्रेड यूनियनों द्वारा गरीब परिवारों को नगद हस्तांतरण, सभी जरूरतमंदों को सार्वभौमिक रूप से मुफ्त राशन, मनरेगा के विस्तार और शहरी क्षेत्रों के लिए नई रोजगार योजना, सार्वजनिक उपक्रमों के निजीकरण के खिलाफ उनकी निरंतर मांगों पर अखिल भारतीय हड़ताल का आह्वान किया गया था। इस मुद्दे पर हमने किसान सभा के अध्यक्ष अशोक धावले से बात की। आइए सुनते हैं उन्हें।
आने वाले 26 मई को पूरे भारत में एक बहुत बड़ा प्रतिरोध दिवस मनाने हम लोग सब जा रहे हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने ये ऐलान किया है। सभी केंद्रीय मजदूर संगठनों ने इस ऐलान का पूरा समर्थन दिया है। खेत मजदूरों के संगठन, महिलाओं के संगठन, छात्र नौजवानों के संगठन, दलित और आदिवासियों के संगठन, व्यापारियों के संगठन, ये सभी ने ये 26 मई के ऐलान को पूरा समर्थन दिया है।
ये 26 मई को तीन ऐतिहासिक घटना हमारे देश में होने जा रही है। पहली तो ये घटना है 26 मई को जो किसान आंदोलन ऐतिहासिक रूप से हमारे देश में चल रहा है, लाखों किसान दिल्ली के सभी सीमाओं पर 26 नवंबर 2020 से जो इकट्ठा हुए, लगातार वो आज दिल्ली के सीमाओं पर बैठे हैं। ये आंदोलन के छह महीने 26 मई को पूरे हो जाएँगे। साथ ही साथ मजदूर किसान एकता के तहत 26 नवंबर को पूरे केंद्रीय कामगार मजदूर संगठनों ने जो पूरे अखिल भारतीय हड़ताल का जो कॉल दिया था 26 नवंबर को, और करोड़ों हमारे मजदूर उसके अंदर शरीक हुए थे, इसको भी छह महीने 26 मई को पूरे होने जा रहे हैं। और साथ में आज जो मोदी सरकार बीजेपी आरएसएस की आज दिल्ली में जो है, उसके सात साल ये 26 मई को पूरे हो जा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पहला शपथ प्रधानमंत्री का 26 मई 2014 में नरेंद्र मोदी साहब ने लिया था। तो ये तीनों घटना एक साथ में हो रही है, इसलिए हमने ये तय किया कि 26 मई के दिन पूरे देश में एक बहुत जबरदस्त प्रतिरोध दिन के रूप में इसको मनाया जाएगा।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 24 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के दो लाख बाईस हजार तीन सौ पंद्रह नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज फिर 4000 से ज़्यादा यानी चार हजार चार सौ चौवन मरीजों की मौत हुई है, जिनमें अकेले महाराष्ट्र में 24 घंटों में रिकॉर्ड 1320 मरीजों की मौत हुई है और कर्नाटक में भी रिकॉर्ड 624 मरीजों की मौत हुई है। वहीं तमिलनाडु में 422 और उत्तर प्रदेश में 231 मरीजों की मौत हुई है। हालांकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख दो हजार पाँच सौ चौवालीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में चौरासी हजार छह सौ तिरासी मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ सड़सठ लाख बावन हजार चार सौ सैंतालीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख तीन हजार सात सौ बीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित अट्ठासी दशमलव छह नौ फीसदी यानी दो करोड़ सैंतीस लाख अट्ठाईस हजार ग्यारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। और इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दस दशमलव एक छह फीसदी यानी सत्ताईस लाख बीस हजार सात सौ सोलह हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की उन्नीस करोड़ साठ लाख इक्यावन हजार नौ सौ बासठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से नौ लाख बयालीस हजार सात सौ बाईस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है।
आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना के तैंतीस करोड़ पाँच लाख छत्तीस हजार चौंसठ सैंपलों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से उन्नीस लाख अट्ठाईस हजार एक सौ सत्ताईस सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।